JK Tripathi former diplomat हमारे साथ बने हुए हैं, इनसे भी मैं जानने की कोशिश करूंगा कि जब भी इस तरह की समिट होती है, कोशिश तो ये होती है कि सारी दुनिया के राष्ट्राध्यक्ष एकजुट होने की कोशिश करते हैं, लेकिन ग्रुपिज्म, एक अंदर ही अंदर एक तकरार और वॉर देखने को मिल रही है। शी जिनपिंग क्यों नहीं आ रहे हैं? पता है कि भारत के प्रति उनका किस तरह का रवैया रहा है, शुरू से वो रहा है, लेकिन रूस के राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन, उनको लेकर यह कहा जा रहा है सिर्फ युद्ध एक वजह नहीं है। ऑस्ट्रेलिया में जो जी ट्वेंटी समिट हुई थी, अमेरिका ने कोशिश की थी, बिल्कुल साइडलाइन कर दिया था रूस को। यही वजह माने या ये सिक्योरिटी रीजन, युद्ध रीजन?
देखिए, सबसे बड़ा रीज़न इसके पीछे पुतिन के ना आने का तो सिक्योरिटी की बात है। आपने देखा जोहान्सबर्ग में जब अभी ब्रिक्स की मीटिंग हुई थी, उसमें ब्रिक्स की समिट में भी पुतिन नहीं आए थे, क्योंकि एक चीज़ ये कि पुतिन के ख़िलाफ़ अगर आईसीसी ने एक ऑर्डर जारी किया है, एक स्टे, एक अरेस्ट वारंट जारी किया है, तो पुतिन ऐसी किसी भी जगह में नहीं जाना चाहते जहाँ की होस्ट कंट्री को भी परेशानी हो। कुछ भी अगर हो तो ये परेशानी हो सकती है। रही बात जहाँ तक शी जिनपिंग के ना आने की, शी जिनपिंग का ना आना सिर्फ भारत के डर से या अमेरिका के डर से या उनको फेस न करने की वजह से नहीं, बल्कि आप देखें कि चीन में जो आंतरिक परेशानियां हो रही वो भी इतनी बढ़ रही हैं कि, कि उनको, उनका ना आना उससे भी संबंधित हो सकता है। जैसे कि आपने देखा उनके रॉकेट फोर्स जो है, रॉकेट फोर्स के चीफ को हटा दिया गया, डिप्टी चीफ ने आत्महत्या कर ली, चार और लोग राडार पे हैं। उनकी सबसे बड़ी रियल एस्टेट कंपनी जो है वो ध्वस्त हो गई है। उनके यहाँ इन्फ्लेशन बढ़ रहा है, अनएम्प्लॉयमेंट बढ़ रहा है, इकोनॉमी नीचे जा रही है, प्रोडक्शन मैन्युफैक्चरिंग नीचे जा रहा है। ये सब चीज़ें, इसके साथ ही साथ प्रजा में भी असंतोष बढ़ रहा है चीनियों में। आपने देखा होगा कुछ साल कुछ, कुछ महीने पहले ही जब उन्होंने कहा था सेव योर प्लेट कैंपेन चलाया था कि फूड ग्रेन्स की वहाँ पर परेशानी हो रही है, वहाँ पर उन्होंने इंडस्ट्री तो काफ़ी लगा ली, लेकिन फूड ग्रेन्स के लिए वहाँ एग्रीकल्चरल लैंड की कमी हो गई, तो वो क्या करते थे, उसके, उसकी क्षतिपूर्ति करते थे, वो ब्राज़ील से सोया मंगा के या अनाज मंगा के, ऑस्ट्रेलिया से मीट मंगा कर, अमेरिका से सोया मंगा कर। अब जब चीन के खिलाफ कोरोना के बाद एक्शन हुआ तो देखिए ये सब चीज़ें भी कम हो गई।
ठीक,
तो ये सारी चीज़ें जो हैं, और ये बात तो है कि ब्रिक्स के समिट के ठीक बाद चीन ने बड़ा मैप जारी कर दिया।
हम्म,
मैप में सिर्फ भारत ही नहीं कई देशों ने ऑब्जेक्शन किया। इसीलिए देखिए आसियान की समिट में भी नहीं आए वो।
बिल्कुल बिल्कुल। और, और ये कहा जा रहा है ये भारत की एक तरह से जीत भी है, क्योंकि अगर जिस तरह से उन्होंने मैप में वो कोशिश की है भारत से छेड़ने की, लेकिन क्योंकि फिर मुश्किलें हो जाती है कि आप उनकी मेजबानी कैसे करते, ये यहाँ पे दिखा रहे हैं, ये कोशिश किया ब्रेक का।
कभी कभी बुरे में अच्छा हो जाता है ना।
हम्म, हाँ, रिटायर्ड कर्नल दिनेश नैन भी हमारे साथ बने हुए। नैन साहब, आपके पास आ रहा हूं, थोड़ा सा ब्रेक ले रहे हैं, फौरन हाजिर होंगे क्योंकि जी ट्वेंटी समिट ऐसा समझिए जैसे ओलंपिक होता है, वर्ल्ड कप होता है, वैसा ही ये अपने आप में एक बड़ा फोरम है जहां पर दुनिया भर के तमाम राष्ट्र अध्यक्ष प्रतिनिधि शामिल होने जा रहे हैं और भारत को, दुनिया को मैसेज देना है कि हम सबसे बेहतर हैं। एक छोटा सा ब्रेक।